Hello everyone, welcome to back Linu Health. Hello friends, तो आज बात करते हैं implantation symptoms के बारे में। जब आपका implantation हो जाता है तो आप कैसे फील कर पाए, आप कैसे समझ पाए कि आपका implantation हो गया है, या फिर बोले कि आपका गर्भधारण हो गया है, आपका प्रेगनेंसी कंसीव हो गया है, आप कैसे पता कर पाएंगे। बहुत सारा कॉमन symptomsss होता है जो कभी शायद आपने ध्यान में नहीं आया होगा आपका, या फिर आप ध्यान में नहीं दिए होंगे, तो आज वो symptomsss के बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, जब भी आपका ओव्यूलेशन होता है, ओव्यूलेशन होने के बाद जब, जब ओवरी से एग्स निकलता है, then तीन से चार दिन तो फैलोपियन ट्यूब में ही चला जाता है। जैसे कि स्पर्म से जब फर्टिलाइज होता है, फैलोपियन ट्यूब में जो ट्रैवल करता है वो तीन दिन से चार दिन लग जाता है। फिर वो धीरे धीरे जाके यूट्रस में जाता है, यूट्रस का वाल जो होता है वहाँ पे जाके चिपक जाता है। वो जो चिपकता है उसे हम लोग implantation बोलते हैं। और वो टाइम छः दिन से ज़्यादा लग जाता है, छः सात दिन आठ दिन ऐसे लग जाता है। तो जब भी आपका implantation होता है then आपको बहुत सारा symptomsss दिखाई देने लगता है। शायद ये बहुत सारा महिलाएं होते हैं जो वो मार्क कर पाते हैं कि उनका implantation हो रहा है, और बहुत सारा ऐसे भी महिलाएं हैं जिनको implantation के बारे में बिल्कुल भी कुछ पता नहीं होता है। तो उनको लगता है शायद मेरा पीरियड्स आने वाला है, उससे पहले थोड़ा बहुत क्रैम्पिंग हो रहा है, या फिर लोअर एब्डोमिनल पेन जो होता है वो हो रहा है, या स्पॉटिंग हो रहा है। तो ऐसे भी बहुत सारा महिलाएं हैं जो उनको ऐसा लगता है कि पीरियड्स आने वाला है, लेकिन नहीं, ये एक्चुअल में होता क्या है, implantation symptoms होता है जो थोड़ा बहुत स्पॉटिंग होना। हाँ, और एक चीज़ है कि ये ज़रूरी नहीं कि सबको ये symptomsss आए, लेकिन ये जो symptomsss है बहुत सारा महिला में दिखाई देता है। थोड़ा बहुत लोअर एब्डोमिनल में क्रैम्प होना, जैसे कि पीरियड्स टाइम में आपको क्रैम्प होता है, बट पीरियड्स टाइम में जो क्रैम्पिंग है वो बहुत ज़्यादा होता है। आपका implantation के समय जो क्रैम्पिंग होता है वो लाइट क्रैम्पिंग होता है। और एक symptomsss होता है आपका स्पॉटिंग, मतलब ब्लीडिंग होना। वो जो ब्लीडिंग होता है लाइट ब्लीडिंग होता है, ना ही उसके लिए आपको पैड्स की ज़रूरत होता है। वो एक दिन या दो दिन, ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन तक वो स्पॉटिंग रहता है, थोड़ा बहुत ब्लीडिंग होता है, वो फिर धीरे धीरे बंद हो जाता है। तो ये भी किसी को पता नहीं चलता है, लगता है शायद मेरा पीरियड्स आने वाला है जिसकी वजह से मेरा ब्लीडिंग हो रहा है, बट ये ये जो है ब्लीडिंग नहीं है, ये implantation का एक symptomsss है। और भी बहुत सारा symptomsss है, जैसे कि सुबह उठने का बाद जी मचलाना और आपको और आपको थोड़ा अनईजी फील होना, लाइक आप थोड़ा सा भी कुछ काम करते हैं तो थकान हो जाता है, मन करता है जाके सो जाएं, ऐसा बहुत सारा symptomsss होता है।
जो प्रेगनेंसी के दौरान फील किया जाता है वही सिम्टम सब implantation के बाद भी फील किया जाता है, क्योंकि implantation भी एक तरह का प्रेगनेंसी होता है। जब जाके फर्टिलाइज एम्ब्रियो होता है, जब जाके आपका यूट्रस में चिपक जाता है यूट्रस का वाल में, तब से आपका प्रेगनेंसी जो है ग्रो करने लगता है। धीरे धीरे आगे प्रेगनेंसी बढ़ने लगता है। देन आपका बॉडी में एचसीजी नाम का हार्मोन जो है वो भी क्रिएट होने लगता है और बहुत तेज़ी में वो हार्मोन बढ़ने लगता है। दिन ब दिन इतना तेज़ी में बढ़ने लगता है कि अगर आज जितना भी निकलता, अगर आप टेस्ट करते हैं बीटा एचसीजी टेस्ट, आज आपका बॉडी में एचसीजी हार्मोन का लेवल जितना है, अगर आप एक दिन छोड़ के टेस्ट करते हैं वो दुगुना हो जाता है। और बहुत सारा महिला का मन में सवाल ये रहता है implantation के बाद प्रेगनेंसी टेस्ट जो है वो कब किया जाए। देखिए implantation तो अगर आपका implantation हो जाता है, आप अगर फील कर पाते हैं कि मेरा implantation हो गया है, देन आपका प्रेगनेंसी टेस्ट जो है आप दस दिन के बाद कर सकते हैं। दस दिन के बाद करने से आपको एक्यूरेट रिजल्ट जो है वो आपको मिल जाएगा। और आपका implantation जो है वो लगभग अगर आपका पीरियड्स का डे जो है ट्वेंटी एट या थर्टी है, देन आपका implantation ट्वेंटी से लेके ट्वेंटी फोर के अंदर हो जाता है। तो आप दस दिन या आठ दिन गैप दे के अगर आप प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे देन आपका आपको एक्यूरेट रिजल्ट मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज का वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे और एक नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you for watching Linu Health.